हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात कर रहे हैं Maruti Suzuki Swift VXI model की। चारों तरफ से प्रोफाइल को कवर करेंगे और सारे फीचर्स इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। Price भी मैं अभी आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले इंजन की बात कर लेते हैं। तो इंजन इसके अंदर के सीरीज डुअल जेट वाला मिलेगा। डिस्प्लेसमेंट ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन इस कार के अंदर मिलेगा आपको। मैक्सिमम पावर की बात करें तो अट्ठासी पॉइंट पचास B H P power generate करती है कार छह हज़ार आर पी एम पर, और मैक्सिमम टॉर्क एक सौ तेरह एन एम पावर जनरेट करती है चौवालीस सौ आर पी एम पर। चार सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। और फ्रंट लुक को देखेंगे तो फ्रंट लुक पे हमें दिखाई देगा maruti suzuki का लोगो और क्रोम ग्रिल देखने को मिल जाएगी और ब्लैक कलर की चारों तरफ आपको जाली दिखाई देगी। इसकी लाइट प्रोफाइल की बात करें तो इंडिकेटर दिखाई देते हैं और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प दिखाई देंगे। यहाँ पर और कुछ नहीं मिलता। यहाँ पर देखेंगे तो फॉग लैम्प भी नहीं मिलता, कोई ऑप्शन नहीं है फॉग लैम्प का। और नीचे की साइड से पूरी कार कवर है। तो ये सारा सिस्टम इसकी लाइट प्रोफाइल और नीचे की साइड से कवर का दिखता है। इधर की साइड से देखते हैं तो लाइटों की प्रोफाइल कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिल जाएगी। टायर प्रोफाइल की बात करें तो टायर प्रोफाइल में आपको एलॉय व्हील नहीं मिलते, डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं फ्रंट में। और इसके व्हील साइज जो है चौदह इंच का व्हील साइज आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए डिस्क ब्रेक है, तो ये सारा सिस्टम मिल जाता है। ऊपर की साइड में देखेंगे तो आपको वाइपर देखने को मिल जाएंगे, दो वाइपर मिलेंगे इसमें। बहुत कारें ऐसी हैं जिसमें एक वाइपर भी मिलता है। यहाँ पर देखेंगे तो आपको इंडिकेटर मिल जाता है रियर व्यू मिरर पर। यहाँ से करते हैं ओपन और देखते हैं क्या क्या सिस्टम मिलता है। यहीं पर आपको चारों विंडो का ऑप्शन मिल जाता है अप डाउन करने का, रियर व्यू मिरर को सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है, डोर को और लॉक अनलॉक करने का सारा सिस्टम मिल जाता है। ये चारों ही बटन हैं चारों विंडो के। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लॉक अनलॉक का सारा सिस्टम है। ये रियर व्यू मिरर को बिल्कुल लॉक करने का सिस्टम मिल जाता है, यहाँ से सेट कर सकते हैं आप रियर व्यू मिरर को। तो ये सिस्टम इसी ड्राइवर डोर पर आपको पूरी प्रोफाइल देखने को मिल जाएगी। नीचे की साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्पीकर भी मिल जाएगा और यहीं पर आपको बोतल होल्डर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप बोतल रख सकते हैं। सीट प्रोफाइल की बात करें तो हाइट एडजस्टेबल सीट इसकी ड्राइवर सीट मिल जाएगी, बाकी और कोई सीट नहीं मिलती। और इसको आगे पीछे अपनी आवश्यकता अनुसार आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर आपको लाइट प्रोफाइल को अप डाउन करने के लिए सारा सिस्टम आपको मिल जाएगा, सेट कर सकते हैं। कार के बॉनेट को ओपन करने के लिए यहाँ पर एक स्विच मिल जाता है, इसको खींचेंगे तो बॉनेट ओपन हो जाएगा। नीचे की साइड में तीन पैंडल आपको देखने को मिल जाएंगे, क्लिच, ब्रेक और रेस का। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको एसी वेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर की का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको लाइटों को जलाने और इंडिकेटर को चलाने का ऑप्शन मिल जाएगा। हैंडल कुछ इस प्रकार से दिखता है। अंदर बैठ के देखते हैं तो क्या मिलता है। हैंडल की प्रोफाइल की बात करें तो maruti suzuki का लोगो मिल जाता है यहाँ पर, और एयरबैग मिल जाता है, म्यूजिक सिस्टम को सेट करने का पूरा ऑप्शन मिल जाता है, वॉइस कमांड का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर ये सारे सिस्टम मिल जाते हैं। म्यूजिक सिस्टम इधर से सेट हो जाता है, तो ये सारा सिस्टम मिल जाता है। और राइट साइड में हैंडल पर कुछ भी नहीं मिलता, ये लेफ्ट साइड में ही म्यूजिक का सारा सिस्टम मिल जाता है। और बात कर लेते हैं ग्लव कंपार्टमेंट की, तो यहाँ पर आपको दो सौ बीस किलोमीटर पर घंटे की स्पीड मिल जाती है, टच मीटर मिल जाता है, तो ये सारा सिस्टम यहाँ पर मिल जाता है। और इसी में आपको लो फ्यूल वार्निंग लाइट मिल जाती है, और ये सारा सिस्टम मिल जाता है, गेट शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है और यहाँ पर आपको ये सारे सिस्टम देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप वाइपर को चला सकते हैं, लेफ्ट साइड से वाइपर का सारा ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पर हम म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो इसमें यूएसबी ऑक्सिलरी इनपुट का सिस्टम मिलता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। यहाँ पर ऊपर एसी वेंट मिलते हैं, यहाँ पर चारों इंडिकेटर को जलाने का ऑप्शन मिल जाता है। एसी का पूरा सिस्टम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आपको किस मोड में चलाना है तो यहाँ से आप मैनुअल सेट कर सकते हैं। तो ये सारा सिस्टम मिल जाता है यहाँ पर। एसी वाला हीटर भी यहीं पर मिलेगा आपको, तो हीटर भी चला सकते हैं, एसी भी चला सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो 12 वोल्ट 120 वाट का चार्जर मिल जाता है, ऑक्सिलरी यूएसबी ऑक्सिलरी इनपुट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर स्पेस है, कप होल्डर है तो कप होल्डर मिल जाता है। यहाँ पर आपको गियर लीवर मिल जाता है, पाँच फॉरवर्ड एक रिवर्स वाला। और पीछे की साइड में हम देखेंगे तो ये वैसे काफ़ी स्मूथ है। और पीछे की साइड में देखेंगे तो यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाता है। यहाँ पर चारों सीटों पर आपको सीट बेल्ट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा सिस्टम मिलता है। यहाँ पर डे नाइट वाला मिरर मिल जाता है, लाइट मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर मिरर नहीं मिलता। यहाँ पर वैनिटी मिरर जो है, यहाँ पर इधर की साइड में मिरर मिल जाता है वैनिटी मिरर पर, तो ये है। और इधर आपको हैंडल नहीं मिलेगा, बाकी तीन सीटों पर हैंडल पकड़कर बैठने के लिए आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा सिस्टम इस कार में आपको देखने को मिलेगा। और बात कर लेते हैं इसके सेफ्टी फीचर की, तो एबीएस सिस्टम मिल जाता है, ब्रेक्स असिस्ट मिल जाता है, सेंट्रल लॉक मिल जाता है, पावर डोर लॉक मिल जाता है, चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर फ्रंट में आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं और पीछे की साइड में हेडरेस्ट एडजस्टेबल नहीं मिलते, फ्रंट में तो मिल जाते हैं। दो एयर बैग मिलते हैं, एंटी थीफ अलार्म का सिस्टम मिल जाता है, सीट बेल्ट बॉर्डरिंग का ऑप्शन मिल जाता है, क्रश सेंसर मिल जाता है, ईबीडी का ऑप्शन मिल जाता है, स्पीड अलर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, speed sensor auto door lock मिल जाता है। और फ्रंट में देखेंगे तो हमें कुछ इस प्रकार से, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सारा सिस्टम कार का इंजन देखने को मिलेगा। और रियर व्यू मिरर जो है ये पावर है, इनको अपनी आवश्यकता अनुसार आप सेट कर सकते हैं। यहाँ से ओपन करेंगे पिछले वाले डोर को, तो पिछले वाले डोर पर लॉक अनलॉक, पावर विंडो और यहाँ पर स्पीकर और बोतल होल्डर का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, बाकी और कुछ नहीं मिलता। पिछली रो कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देती है। सीट बेल्ट तो चारों सीटों पर मिलता ही है और पीछे की साइड में हेडरेस्ट एडजस्टेबल वाले नहीं है। फ्रंट लुक देखेंगे पीछे बैठने पर को तो कुछ इस प्रकार से हमें पूरा लुक दिखाई देता है, तो काफ़ी अच्छा लुक दिखता है पीछे बैठने के बाद भी। थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं इस कार के डिमेंशन और कैपेसिटी की, तो लेंथ इसकी अड़तीस सौ पैंतालीस एम एम है, विड्थ सत्रह सौ पैंतीस एम एम है, हाइट पंद्रह सौ तीस एम एम की है। और इसके अंदर पाँच लोगों के बैठने की सीट है। पिछले वाले टायर के अंदर आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। पिछली लाइटें कुछ ऐसी हैं, पांच ही डोर हैं इसके अंदर और वेट इसका आठ सौ पिछहत्तर के जी से लेकर नौ सौ पाँच के जी तक आपको देखने को मिलेगा। नीचे से देखेंगे तो कुछ पिछली वाली, पीछे से देखते हैं तो कुछ इस प्रकार से दिखती है, Swift आपको लिखा हुआ मिलेगा। और थोड़ा सा हम इसके ऊपर देखते हैं तो ऊपर लाइट कुछ इस प्रकार से दिखती है और यहाँ पर आपका एंटीना है, ये ये ओपन करना पड़ेगा तब ये खुलेगा। और पिछले वाले मिरर पर डिफॉगर नहीं मिलता भाई, तो ये भी है। और ये लाइटें कुछ इस प्रकार से हमें दिखती हैं। सेंसर, पार्किंग सेंसर भी इसमें मिल जाता है, ऐसा नहीं है कि पार्किंग सेंसर नहीं है, पार्किंग सेंसर मिलता है।
और ये जो आप देख रहे हैं तो यहाँ पर डोर की वही पोजीशन है जो सारे डोर की है। थोड़ा सा फ्यूल परफॉर्मेंस की हम बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको पेट्रोल इंजन मिलता है, तेईस पॉइंट दो किलोमीटर पर लीटर का आपको इसका माइलेज मिलता है। फ्यूल टैंक इसके अंदर सैंतीस लीटर का मिलता है, तो बी एस सिक्स इंजन मिलता है। तो ये सारा सिस्टम इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में पैसेंजर डोर पर भी वही सिस्टम मिलता है जो अदर डोर पर मिलता है। एसी वेंट मिल जाता है, यहाँ एयर बैग मिल जाता है। सीट प्रोफाइल वही है, सिर्फ आगे पीछे कर सकते हैं, हाइट एडजस्टेबल नहीं है। बैठ के देख लेते हैं, यहाँ पर ग्लव कंपार्टमेंट मिल जाता है, लाइट नहीं मिलती इसके अंदर, एयर बैग मिल जाता है। और पूरा आगे से फ्रंट लुक देखते हैं तो कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देता है इस वाली प्रोफाइल से। तो फीचर्स आज के दौर में मिलने चाहिए वो सारे फीचर्स इस कार के अंदर मिलते हैं, लेकिन ये वी एक्स आई मॉडल है तो इसमें वी एक्स आई मॉडल के हिसाब से ही सारे फीचर्स मिलते हैं, क्योंकि एक कार के अंदर बहुत सारे मॉडल आते हैं तो मॉडल के हिसाब से फीचर्स मिलते हैं। बूट स्पेस ओपन करते हैं तो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस हमें देखने को मिलेगा, दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा। यहीं पर आपको एक स्टपनी का टायर भी देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप बैग अपने टांग सकते हैं। तो ये सारा सिस्टम इस कार में पीछे की साइड में भी देखने को मिल, मिल जाता है। यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर स्टपनी का टायर भी आपको देखने को मिलेगा। स्टपनी के टायर के साथ में आपको जैक और कुछ चाबी पाने ऐसे सामान भी मिल सकते हैं। साइड प्रोफाइल से देखते हैं, जब कार की बूट स्पेस ओपन होता है तो कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देती है, तो काफ़ी अच्छा है। अब बात कर लेते हैं इस कार के Price की। इसके Price आपको छः लाख बयासी हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेंगे। एक्स शोरूम कीमत मैंने आपको बताई है। अगर आप इस कार को खरीदना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी शोरूम पर जाकर विजिट करिए, तभी इस कार को खरीदिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।